Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए आज हम लोग मोमोज से खाने वाली चटनी बनाते हैं, लाल वाली। तो इसमें क्या क्या सामान लगेगा आइए देख लेते हैं हम लोग। तो इसमें हम डालेंगे जीरा। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें जीरा और उसके बाद मेथी और ये लाल मिर्च। अगर चौड़ी वाली मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, कलर बहुत अच्छा आता है इससे। और फिर डालेंगे सरसों का तेल है और ये चौथाई चम्मच हल्दी और नमक स्वाद के अनुसार और हींग और तीन से चार टमाटर पकी हुई एकदम रेड कलर की चाहिए। तो मैंने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दिया है, अब इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। ये चटनी बहुत आसान होती है दोस्तों बनाना। और तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे जीरा। जीरा पक जाएगा, लाल हो जाएगा, फिर इसमें डालेंगे लाल मिर्च। लाल मिर्च डाल देंगे, ये हो जाएगी। फिर हम इसमें डालेंगे चुटकी भर हींग। उसके बाद लास्ट में डालेंगे मेथी। मेथी बहुत जल्दी पक जाती है दोस्तों, तो इसको हम लास्ट में डालेंगे। उसके बाद जाएगी इसमें हल्दी। हल्दी को छः सात सेकंड तक पकाने के बाद फिर इसमें हम डाल देंगे टमाटर, जो कटा हुआ टमाटर रखे थे। उसके बाद डालेंगे तुरंत इसमें नमक। नमक डालने से जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। इसको दो तीन मिनट तक पकाना होता है दोस्तों, फिर ये सॉफ्ट हो जाएगा। फिर इसको मिक्सी में पीस लेंगे। पीसने के बाद हमारी चटनी एकदम तैयार हो जाएगी। ठंडा करके इसको पीसेंगे। इसको हम पीस के तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारी चटनी एकदम तैयार हो चुकी है दोस्तों। आप लोग बनाना, बताना कि कैसी बनी थी। फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।